मेरे प्रिय साथियों, सबसे पहले मैं वेटरंस इंडिया से जुड़े सभी पूरो वसाहिनिकों को कार्गेव यह दिवस की हर्दिक्षु कामनाई देता हूं आपका संगठन वेटरंस के वीच में लगातार अपनी सक्रीता बनाए हुए है इसके लिए आप सभी बढ़ाई के पात्र हैं साथी कार्गिल वीजय दिवस के आउसर पर मैं सभी सेनिकों यह देश वाशियों को भी हर्दिक्षु कामनाई देता हूं कार्गिल वी यह दिवस के वल एक दिन नहीं है बलकि इस देश के सैनिकों के पराक्रम और शौर का यह वियोत्स हुए साथियों हमारे देश में अनीक परव ऐसे आते हैं जो इस देश के वीर सपूतों के शौर और पराक्रम की याद दिलाते हैं वैशे तो हमारा देश इन वीरों के प्रति कृतग्यता को कभी नहीं भूल सकता फिर भी ये दिवस उन वीरों के सम्मान में हर बार एक नई जोटी जला जाते हैं कारगल वी ये दिवस भी उन्हीं महान परवों में से एक है मैं आज के दिन मात्रिभूंग पर अपना सरवस्य नयुचावर कर देने वाले उन्हान से नानियों का अस्मरण करता हूं और उन्हें शीष जुगा कर अपनी फ्रद्धान्यली भी एर्पित करता हूं साथ ही उन शहीदों की माताओं और उनके समस्थ परिजनों को भी मैं शीष जुगा कर नमन करता हूं मैं उन बहादुर सैनकों के प्रतिभी अपनी कतगता प्रकट करता हूं जो युद्ध में घायल हो गए और किसी प्रकार की शारीरिक अक्षमता से घिर गए पर हमारा सोभाग्य है कि वे आज भी हमारे बीच हैं और सेरा सही समाज को भी प्रेजित कर रहे हैं साथियों या किस वर्स पहले कारगिल की बरफीरी शोटियों पर हुई हमारी विजय को आज पूरा देश एक साथ याद कर रहा है उन वीरों की याद और उनके सम्मान में जगह जगह पर कारगिल विजय डिवस मनाया जा रहा है अनेक कारक्रम आयूजित किये जा रहे हैं यह सभी कारक्रम विपरीद परिसितियों में हमारी स्यनाओ द्वारा युद्ध जीतने की खुशी की याद में तो हैं ही साथे यह भारत देश की जनता के लिए एक महान प्रेणा के स्रोत भी हैं साथियों यह विजय दिवस किसी भूभाग विशेश को जीत लेने या उसे बचाये रखने भर की याद तक सीमित नहीं है यह दिवस देशों के बीच हुई गोली बारी और बारूरी युद्ध में हमारी विए की याद तक ही सीमित नहीं है बलकि यह दिवस हमारे देश के चाग, बलिजान, साहष, समर्पन, शौर्ग और संकल्प की महान परंपरा की एक महान कड़ी की रूप में दज है यह परंपरा इवदेश की संस्कृति का एक अखम हिस्सा है, जो सदियों से लगतार चली आ रही है साथियों, युद्ध के समय मैरान में भले ही कुछे एक हजार सैनिकों, परवास्तों में पूरा देश वह युद्ध लड़ रहा होता है सभी देश्वाशियों की आसाएं, आकांचाएं और इच्छाएं एक साथ आकर अपने राष्ट की जीत पर ठहर जाती है मुझे वह द्रश आज भी अपनी आँखों में साफ दिखाई पड़ता है जब टीवी पर यह सुदूर शेत्रों में रेडियो पर कारगिल युद्ध से चुड़ी खबरें आती थी तो गाउं के गाउं और शहरों में आफिस दफ्तर में लोग अपना काम छोड़कर खबर की तरफ मुड़ जाते थे देश की बच्चे बच्चे को कारगिल द्राश टाइगर हिल जैसे नाम रठ गए थे सबकी आँखों में बस एक ही उबीद और एक ही विश्वास किसी भी सूरत में भारत भारत देश की वी है आप लोगों को याद होगा भावगोलिक परिश्टियों के चलते कई बारी श्टियां हमारे विपरीथ हुईं मामला आगे पीशे हुआ पर नमन है उन डेश वक्त हुरीर यद्धाओं को जिन्होंने अपने संकल पर तनिक भी आँच नहीं आने दिया वह मोर्चे पर लगाता डटे रहे और अंततह तमाम छल और सड्यंत्र को मात देते हुए बीजय होकर वापस आये इस तरह यह जीत हमारे संकल और उमीदों की जीत थी पेरे प्यारे शाथियों कारगिल ना के बल हमारे रास्ती स्वाजमान का बलकि एक इन जस्टिस के खिलाफ उठाए गए एक बड़े कदम का भी प्रतीक था और रहेगा कारगिली बीजय के सिल्पी ततकालीन प्रधानमंत्री स्री अटल विहारी वाज पेई जी ने उस समय राष्टी सुरक्षा पर अपना जो द्रिश्टिकोंड प्रस्तुत किया था उसका जिक्र मैं यहां करना शाँ होगा उन्होंने कहा था हमने यह साबित कर दिया कि हम किसी बाहरी दबाव के सामने नहीं जुकेंगे हमने यह भी साबित कर दिया कि हम एक जिम्मेदार राष्ट है राष्टी सुरक्षा के दाएरे में हम जो कुछ भी करते हैं वो हमेशा आत्मरक्षा के लिए करते हैं आक्रमण के लिए नहीं है और अगर दुश्मन देश में कभी हमारी उपर आक्रमण किया तो हमने यह भी साबित कर दिया कि कारगिल की तरह हम उसे मुहतोर जवाब भी देंगे साथियों यह सेंटिमेंट जैसा 21 साल पहले था वैसा ही आज भी है हम शांत चाहने वाले देश हैं पर किसी संकट के समय अपनी रास्ति एकता और संप्रभता के लिए बड़े से बड़ा कदम उठाने के लिए भी हम हमेशा तयार है अभी हाल ही में मुझे लेह लदाख जाने और वहां से इन बीर सपूतों को फ्रद्धांजली देने का आउसर प्राप्त हुआ था इसके पूर्व हमारे आदर्णी प्रधानमंत्री त्रिंदर्णर मोदी जी का भी वहां जाना हुआ था और उन्होंने वहां अपने सैंकों के साथ एक जीवंद स्वंद स्था दुस्मनों को मुहतोड जवाब दिया था वे अपने दिल और दिमाग दोनों से इसको समर्पित थे और मुझे कहते हुए खुशी हो रही है कि 20 वर्स पहले के मुकाबले मैंने वहां बहुत बड़ा बदलाव देखा वह चाहे एक्विप्मेंट प्रफाइल हो हाल ही में ड के वल्ड ट्रूप्स की बलकि टैंक्स और ब्यम्पीज की भी इस पीडी मप्लाइजेशन में सक्षम है मित्रों यह निवर्स हमें याद दिलाता है कि एक सैनिक हमेशा एक सैनिक होता है वह ना किसी जात का होता है ना किसी मजभब का ना किसी वर्ग का होता है ना किसी वर् मात्र दर्म होता है करतव निस्ठा शैनिक का एक मात्र होता है अपने राफ्ट के प्रति करतव और हुए यह काती है मुझे गर्व होता है कि आज़ी आड़ फोर्सेश की इसी कमिट्मेंट के कारण अमारा देश एक सुरक्षित और गौरव पूर्ण जीवन जीता है। साथियों, आज हम देश वास्यों को अपने सैनिकों की इसी निष्ठा और कर्तब विभाव का अनुकरन करने की जरूरत है। हम सबको अपने देश का एक इमानदार सैनिक बनने की जरूरत है। देश की सीमा पर रहकर देश की सेवा करना एक सैनिक का धर्म तो है ही। साथि देश के अंदर रहकर भी देश के प्रति अपने कर्तब्यों का इमानदारी से निर्वाह करना भी एक सैनिक धर्म ही है। इस देश को सुरक्षित रखने का कारे अगर हमारे सीमा के सैनिक कर रहे हैं तो इसकी एकता, अखंडता और भाईशारे को बरकरार रखना हमारी जिम्मेलारी है हमारे देश में हमेशा अमंचैन बना रहे आपसी सोहार्द बना रहे और हम लगातार विकास के परफ़ पर उन्मुक रहें मैं समझता हूं हमारे बीर बहादर जवानों के लिए यह सबसे बड़ी सद्धान जलिये होगी साथियों, यह हमारे जैस के बीर जवानों के परती कृतक गता का भाव रखता है मात्र भूम की सेवा में इन बीर सपुतों का विल्दान यद्यप बेजोड है और इसकी कोई कीमत नहीं चुकाई आ सकती है लेकिन हम विस्वाफ दिलाते हैं कि यह सरकार सही होई इन बीर जवानों के परजनों के साथ खड़ी है आज का हमारा हर वैरियर आने वाले कल का संबानिक वेटरन है अपने वेटरन्स की कुशल्चेम और उनकी संतुष्टी सुलिश्चित करना यह हमारा परम करतब्य है और यह सरकार अपने करतब्य को अच्छी तरह समझती है देश की स्यवा का उसर मिलने के साथ ही वन रैंक वन पेंशन जैसी पहल पर कार्य करना इसका एक उदाहन है ऐसे ही और भी कई उदाहन है जिनमें हमारे वेटरन्स के वेलफेर और उनके रीशेटलमेंट और हेल्थ केयर पेंशन पॉलसी बच्चों के एडिकेशन ग्रिवेंस रिडेशल सिस्टम के साथ साथ बरतमान में आई महामारी यानि कोविड रेस्पांस के लिए भी हमारी और से बड़े पैमाने पर प्रियास किया रहे हैं सभी हेल्थ के और आर्गनाईशन के रिजिनल सेंटर्स को यह एडिवेजरी यारी की गई है कि कि किसी भी वेटरन कोविड नाइंटीन पेसेंट का इलाज ECHS नार्म्स के तहत ही किया जाएगा यह जांकर बहुत ही अच्छा लगा और सच मुझे गर्वकी भी अनुद्ध हुई कि केंद्रियासाइनिक बोर्ड ने पूरे देश से एक लाख असी हजार ऐसे यक्ट फेर्विसमेंन को आइडेंटिफाई किया है जो आवश्यक्ता पढ़ने पर करोना काल में भी अपनी सेवाएं देने के लिए उपलब्द है आपना के इन दिनों में हमारे इन पूर्व साहिनिकों ने देश के विभिन हिस्सों में होम क्व ब्यवस्था करने लोगों से फिजिकल डिस्टैंसिंग का अनबालंग करवाने और इंटर इस्टेट माइग्रेंट वरकर्स की मुव्मेंट कंट्रोल करने में अपना सहयोग दिया है देश सेवा की इससे बड़ी पराकास्था और क्या हो सकती है कि जिन सेनकों ने कल तक सी है सीमा के अंदर भी वे तन मन से देश को अपनी सेवा देने के लिए तक पर है कि मेरे साथियों मैं पुनह एक बार अपने वीर जवानों के प्रति प्रद्धान्जली अर्पित करते हुए हर हाल में उनके परजिनों की देख भाल का संकल्प दोहराता हूं और हर इस्टित में उनके साथ खड़े होने का बचन देते हुए अपना निवेदन यहीं समाप्त करता हूं आप सबको धन्यवाद व्यए हिंद